नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे channel optimum health and lifestyle में। आज हम ये जानेंगे कि amla juice के हमारे शरीर पर क्या प्रभाव होते हैं।
अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं करा है तो ज़रूर SUBSCRIBE करें, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि आप तक और भी ज़्यादा यूज़फुल इन्फॉर्मेशन आती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, हमारे एनवायरनमेंट में इतना ज़्यादा पॉल्यूशन हो गया है और साथ ही साथ प्रोफेशनल लाइफ में बढ़ गया है बहुत ही ज़्यादा कंपटीशन। इस पॉल्यूटेड एनवायरनमेंट और कंपटीशन से जनरेट होता है स्ट्रेस, और इस स्ट्रेस की वजह से हमारा शरीर बीमारियों का घर बन जाता है। तो इन बीमारियों से बचने का और अपने शरीर को स्ट्रांग बनाने का एक बहुत ही बढ़िया उपाय है, वो है Patanjali Amla Juice. ये जूस आपको किसी भी पतंजलि स्टोर से या किसी भी आजकल तो ग्रॉसरी स्टोर से भी मिल जाएगा। इसकी क्वांटिटी होती है 1 लीटर और इसका प्राइस होता है ओनली ₹100। Patanjali Amla Juice बना होता है फ्रेश और नेचुरल आंवला से। आंवला एक बहुत ही ज़्यादा रिचेस्ट सोर्स है विटामिन सी का, और विटामिन सी एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट है। स्ट्रेस की वजह से हमारी बॉडी में बनते हैं बहुत सारे फ्री रेडिकल्स यानी कि टॉक्सिन्स, और vitamin C in free radicals को ख़त्म करने का एक बहुत ही ज़्यादा उपयोगी सोर्स माना गया है। और विटामिन सी हमारा जो मेटाबॉलिक रेट होता है उसको इंक्रीज कर देता है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी ज़्यादा कैलोरीज को बर्न कर पाती है, जो इन रिटर्न हमें वेट लूज करने में और पतला होने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। amla juice हमारी बॉडी में सेल रिजनरेशन को प्रमोट करता है और जो हमारा एजिंग प्रोसेस है उसको ये डिले करता है यानी कि रोकता है, और साथ ही साथ ये हमारे लीवर और ब्लड को डिटॉक्सीफाई भी करता है। amla juice बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है इम्यूनो डेफिशिएंसी यानी कि जिन्हें इम्यून सिस्टम का इश्यू है, यानी कि वो लोग जिनकी इम्यूनिटी बहुत कम है और जिन्हें बहुत जल्दी से सर्दी जुकाम या वायरल फीवर हो जाता है। साथ में ये बहुत ज़्यादा काम आता है आंखों और त्वचा के रोगों में, और अगर किसी को साथ कॉन्स्टिपेशन है तो उसको ये बहुत अच्छे से हटाता है। किसी के अगर बाल झड़ रहे हैं तो उसको रोकता है, अगर किसी की ब्लड शुगर बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है तो उसको स्टेबलाइज करता है, ब्लड प्रेशर को रिड्यूस करता है, और अगर हमारे जो पेट की जो पाचन क्रिया है उसको तंदुरुस्त करता है। सो इतने सारे महत्वपूर्ण काम करता है ये सिंपल से दिखने वाला amla juice. तो आइए दोस्तों, अब ये जान लेते हैं कि आपको इसको लेना कैसे है। आप जब भी सुबह उठे तो सबसे पहले आपको उठते सार ही amla juice को पानी के साथ मिलाकर लेना है। मैंने यहाँ पर 300 मिलीलीटर पानी लिया हुआ है। अब मैं इसके अंदर डालने वाला हूँ 2 चम्मच amla juice के। amla juice डालने के बाद आपको इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये पानी आपको रोज सुबह उठते सार ही सबसे पहले पीना है, खाली पेट। आप इसको ट्राई करके देखिए दोस्तों, आपको ये बहुत ही ज़्यादा फायदा देगा। इससे आपका वेट भी रिड्यूस होगा और आपकी इम्यूनिटी जो है वो भी बहुत अच्छे से बढ़ जाएगी। अगर आपके कोई क्वेश्चंस है तो कमेंट बॉक्स में आप मेरे से पूछ सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन तक भी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना तो बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक और भी ज़्यादा इंटरेक्टिव एंड इंफॉर्मेटिव वीडियोस आती रहें। So till next time, this is Raj signing off. Take care, bye bye.